साथियों, आज भारत आत्मविश्वास के साथ फैसले ले रहा है, उन पर तेजी से अमल भी कर रहा है। आज भारत सिर्फ बड़ा ही नहीं कर रहा है, आज भारत बेहतर भी कर रहा है। आज दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा भारत में है। आज दुनिया के सबसे बड़ा अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोग्राम भारत में चल रहा है। आज दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ केयर एश्योरेंस प्रोग्राम भी भारत में चल रहा है। छह लाख गांवों को तेज इंटरनेट से जोड़ने का विराट काम भी भारत में ही हो रहा है। और परसों ही कोरोना संक्रमण के विरुद्ध दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भी भारत में ही शुरू हुआ है। यहां गुजरात में ही बीते दिनों दो ऐसे काम पूरे हुए जिनका मैं विशेष तौर पर जिक्र करना चाहता हूं। ये उदाहरण है कि कैसे तेजी से पूरी होती परियोजनाएं लोगों का जीवन बदल देती हैं। एक घोघा और हजीरा के बीच रोपैक्स सेवा और दूसरी गिरनार रोपवे। साथियों, पिछले साल नवंबर में, यानी चार महीने पहले, घोघा और हजीरा के बीच से ये, ये रोपैक्स सेवा शुरू होने से सौराष्ट्र और दक्षिण गुजरात दोनों ही क्षेत्रों के लोगों का वर्षों का इंतजार समाप्त हुआ है और वहां के लोगों को इसका बहुत लाभ हो रहा है। इस सेवा से घोघा और हजीरा के बीच सड़क की दूरी पौने चार सौ किलोमीटर की है, वो समंदर के रास्ते सिर्फ 90 किलोमीटर ही रह गई है। यानी जिस दूरी को तय करने में पहले 10 से 12 घंटे लग जाते थे, अब वो 4-5 घंटे में ही पूरी हो जा रही है। यानी इससे हजारों लोगों का समय बच रहा है, पेट्रोल डीजल पर होने वाला खर्च बच रहा है, सड़क पर चलने वाली गाड़ियां कम होने से प्रदूषण करने, कम करने में भी मदद मिली है। सिर्फ दो महीने में, मुझे जो बताया गया, सिर्फ दो महीने में पचास हजार से ज्यादा लोग इस नई सुविधा का लाभ ले चुके हैं। चौदह हजार से ज्यादा गाड़ियां भी रोपैक्स फेरी से ले जाई गई हैं। सूरत के साथ सौराष्ट्र की इस नई कनेक्टिविटी ने सौराष्ट्र के किसानों और पशुपालकों को फल, सब्जी और दूध सूरत पहुंचाने का आसान मार्ग उपलब्ध कराया है। सड़क के रास्ते पहले फल, सब्जी और दूध ऐसी चीजें खराब हो जाती थी, पहुंचते पहुंचते ही बर्बाद हो जाता था। अब समंदर के रास्ते पशुपालकों और किसानों के उत्पाद और तेजी से शहरों तक पहुंच रहे हैं। वहीं सूरत में व्यापार कारोबार करने वाले साथियों और श्रमिक साथियों के लिए भी आना जाना इस फेरी सेवा से बहुत आसान हो गया है। साथियों, इस फेरी सर्विस से कुछ सप्ताह पहले ही पिछले साल अक्टूबर के महीने में गिरनार में रोपवे शुरू हुआ था, वो भी करीब चार पांच महीने पहले। पहले गिरनार पर्वत पर दर्शन करने जाने के लिए 9000 सीढ़ियां चढ़कर जाने का ही विकल्प था। अब रोपवे ने श्रद्धालुओं को एक और सुविधा दी है। पहले मंदिर तक जाने में पांच छह घंटे लग जाते थे, अब लोग कुछ मिनट में ही वो दूरी तय कर लेते हैं। मुझे बताया गया है कि सिर्फ ढाई महीने में ही अब तक दो लाख तेरह हजार से ज्यादा लोग इसका लाभ उठा चुके हैं। आप कल्पना कर सकते हैं, सिर्फ ढाई महीने में दो लाख से ज्यादा लोग। आज समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी सेवा का काम हुआ है। और मुझे विश्वास है, खास करके जो बुजुर्ग माताएं, बहनें, बुजुर्ग परिवार के वरिष्ठ लोग ये जो यात्रा कर रहे हैं, मेरे जैसे अनेकों को उनके आशीर्वाद मिल रहे हैं, जो हमें और अधिक काम करने की ताकत देते हैं। भाइयों और बहनों, नए भारत का लक्ष्य लोगों की आवश्यकताओं को समझते हुए, आकांक्षाओं को समझते हुए, तेज गति से काम करते हुए प्राप्त किया जा सकता है। इसी दिशा एक और प्रयास है जिसकी लोगों में उतनी चर्चा नहीं होती जितनी होनी चाहिए। ये प्रयास है केंद्रीय स्तर पर प्रगति नाम से बनाई गई व्यवस्था। मैं जब गुजरात में था तो स्वागत कार्यक्रम की बड़ी चर्चा हो रही थी, लेकिन देश के अंदर प्रगति कार्यक्रम जो मेरा चल रहा है, देश की अलग अलग योजनाओं में Infrastructure के प्रोजेक्ट में तेजी लाने के में इस प्रगति प्लेटफॉर्म का, प्रगति कार्यक्रम का बहुत बड़ी भूमिका है।
यहाँ सरकार से जुड़े लोग जानते हैं कि प्रगति की बैठकों में मैं स्वयं भी घंटों तक बैठ करके राज्यों के अधिकारियों से एक एक प्रोजेक्ट की बारीकी से चर्चा करता हूं, उनकी समस्याओं का समाधान करने के लिए प्रयास करता हूं। प्रगति की बैठकों में मैं कोशिश करता हूं कि सभी स्टेक होल्डर्स के साथ सीधा संवाद करके दशकों से अटके हुए प्रोजेक्ट का कोई हल निकल सके। बीते पांच साल में प्रगति की बैठकों में तेरह लाख करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट्स की समीक्षा हो चुकी है। इन बैठकों में देश के लिए जरूरी लेकिन बरसों से अधूरी अनेक परियोजनाओं को रिव्यू करने के बाद उनका उचित समाधान किया गया है।